एक pedestal fan लेने से पहले आपको कुछ ज़रूरी पॉइंट्स पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए ताकि आप एक best pedestal fan परचेज कर। Point number one, body types, plastic और मेटल। फैन का जो रॉड और बेस होता है वो मेटल का होता है और बाकी का पार्ट्स प्लास्टिक का होता है। Point number two, number of blades. तो तीन ब्लेड्स या उससे अधिक ब्लेड्स वाले pedestal fan को ही लेना चाहिए। नेक्स्ट आता है air delivery rate. Pedestal fan में 60-70 सी एम एम की एयर डिलीवरी रेट होती है। नेक्स्ट आता है आरपीएम। pedestal fan में 1100 से 1400 तक का आरपीएम होता है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा आरपीएम वाले फैन को ही कंसिडर करना है। नेक्स्ट आता है adjustment, height, oscillation and tilt. Pedestal fan लेने से पहले आपको ये भी देखना जरूरी है कि उस फैन के एडजस्टमेंट कैसे हैं, यानी उस फैन का हाइट छोटा और बड़ा हो सकता है या नहीं, और उसका oscillation भी देखना बहुत जरूरी है। oscillation यानी कि लेफ्ट और राइट ऑटोमेटिकली स्विंग होती है या नहीं। आपको एयर सीधे ही नहीं बल्कि रूम के लेफ्ट, सेंटर और राइट तीनों एंगल में लेनी है, तो इसका जरूर से ध्यान रखना है। और साथ ही आपको टिल्ट पर भी जरूर ध्यान देना चाहिए। टिल्ट यानी कि फैन का जो पार्ट है वो ऊपर या नीचे होता।